अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ali Rehman और आप देख रहे हैं Tutorials Town। आज की क्लास में हम देखेंगे कि सिंबल के जो टूल्स होते हैं वो किस तरह से यूज़ किए जाते हैं, सिंबल्स को कैसे बनाया जाता है, सिंबल्स को कैसे एडिट किया जाता है, सिंबल की लाइब्रेरीज आपको कहाँ से मिलती हैं, ये सब कुछ हम आज के इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे हिट कर लीजिए ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो चलते हैं सॉफ्टवेयर पे और देखते हैं कि सिंबल टूल्स को किस तरह से यूज़ किया जाता है।
सबसे पहले आज की क्लास में हम देखेंगे कि सिंबल्स मिलते कहाँ से हैं और उनकी लाइब्रेरीज हम किस तरह से एक्टिव करते हैं। सो, सबसे पहले विंडो में जाएंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है सिंबल्स का। सिंबल्स में जाके आपको एक पैनल नज़र आएगा which is symbols panel. ये जो आपके सामने सिंबल्स नज़र आ रहे हैं इनको कहते हैं डिफ़ॉल्ट लाइब्रेरी स्ट्रेचेस की। अगर आपके पास इन सिंबल्स के अलावा कोई सिंबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब कि जब आपने कंट्रोल एन प्रेस किया था, न्यू डॉक्यूमेंट लिया था, तो आपने यहाँ से, मैंने यहाँ से वेब की प्रोफाइल पे जो डॉक्यूमेंट है कॉमन वाला वो लिया हुआ। अगर आप प्रिंट सेलेक्ट करेंगे तो आपके पास डिफरेंट सिंबल्स आएंगे, अगर आप फिल्म एंड वीडियो सेलेक्ट करेंगे तो डिफरेंट सिंबल्स आएंगे। मतलब ये जो सिंबल्स हैं ये वेब में यूज़ होने वाले जो आइकन्स हैं उनसे रिलेट करते हुए कुछ सिंबल्स हैं, बट आप जितनी लाइब्रेरी सिंबल्स की illustrator में मौजूद हैं वो सब एक्सेस कर सकते हैं, नो इशू कि कौन से वाले डिफ़ॉल्ट सिंबल्स आ रहे हैं आपके पास। तो जो भी आपको सिंबल्स चाहिए उसकी लाइब्रेरीज जो illustrator में पहले से बहुत पुराने वर्जन से आती है वो आपको यहाँ पर ये लाइब्रेरीज़ का ये एक बटन है सामने आपको नज़र आ रहा होगा, इस पर आप क्लिक करोगे और यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं, मैंने काउंट नहीं की बट बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं। तो मैं यहाँ पर सपोज कहता हूँ लोगो एलिमेंट्स मुझे चाहिए, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे लोगो के एलिमेंट्स आ गए। इनको आप लोगों में यूज़ मत कीजिएगा, बहुत बुरे लगते हैं, बट सिर्फ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि यहाँ पर आप के पास एक लाइब्रेरी है, नेक्स्ट करेंगे तो और मज़ीद लाइब्रेरीज आ जाएंगी और लाइब्रेरीज आ जाएंगी। तो डिफरेंट टाइप्स की यहाँ पर लाइब्रेरीज मौजूद हैं। कोई आप विजिटिंग कार्ड वगैरह बना रहे हो तो यहाँ पर डिफरेंट आइकन्स आपके पास देखें बहुत अच्छे अच्छे मौजूद हैं। तो मैं यहाँ पर नेचर वाली लाइब्रेरी पे जाता हूँ। नेचर वाली लाइब्रेरी में जाकर आप जिस सिंबल पे क्लिक करोगे, मतलब किसी भी लाइब्रेरी में, वो आपके symbols panel में आ जाएगा। symbols panel में आ जाने के बाद अब आप उसको यूज़ कर सकते हो सिंबल्स टूल के साथ। अगर आपने कोई भी सिंबल सेलेक्ट नहीं किया हुआ, इन केस मैं यहाँ से बटरफ्लाई भी सिलेक्ट हुई है, मैं यहाँ बाहर क्लिक कर देता हूँ और ये हैं आपके पास सिंबल्स के टूल्स।
तो ये सिंबल के टूल्स हैं, बहुत सारे टूल्स हैं। सबसे पहला जो टूल है ये सबसे पहले काम करेगा, इसका नाम है Symbol Sprayer Tool. तो Symbol Sprayer का काम बेसिकली ये है कि ये सिंबल्स को स्प्रे करता है। अगर ये स्प्रे नहीं करेगा तो आप बाकी के नीचे वाले जो ऑप्शंस हैं वो आप यूज़ ही नहीं कर सकते। तो सबसे पहला काम है Symbol Sprayer Tool का। Symbol Sprayer Tool को मैं सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद जब मैं इसको स्प्रे करना चाह रहा हूँ तो यहाँ पर आपको ये एक एरर मिल रहा है। ये एरर है क्या? बेसिकली आपसे कह रहा है please select a symbol from symbols panel first, मतलब कि आप एक सिंबल सेलेक्ट करो जो आपको स्प्रे करना है सिंबल पैनल में। तो symbols panel मेरे सामने है, उसकी लाइब्रेरी मेरे सामने है, मैं ये वाला सिंबल स्प्रे करना चाहता हूँ तो मैंने लेडी बग को सिलेक्ट किया और देन फिर सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर स्प्रे कर सकते हो। स्प्रे करने पे अगर आपको लगता है कि ये स्प्रे जब सिंबल का जो टूल है वो कर रहा है बहुत ज़्यादा कर रहा है या बहुत कम कर रहा है, तो उसकी सेटिंग्स आप डबल क्लिक करके इस टूल के ऊपर सेट कर सकते हो। इसका डायमीटर यानी जो ये ब्रश जो स्प्रेयर था उसका एक सर्किल आपको नजर आ रहा था, उसका डायमीटर कम करना है, ज़्यादा करना है, या आप सिंबल की डेंसिटी अगर बढ़ाना चाहते हैं या कम करना चाहते हैं, आप चाहते हो कि क्लिक करने पे कम सिंबल्स निकलें तो आप कम कर दो, और अगर आप चाहते हो ज़्यादा निकले तो मैंने टेन कर दिया और देन अब मैं पेंट करूँगा तो देखिए बहुत ज़्यादा सिंबल्स आ रहे हैं इस तरह से। तो इस तरह से आप सिंबल्स को कंट्रोल कर सकते हो कि आपको ज़्यादा चाहिए एक वक्त में या कम चाहिए। एक बात यहाँ पर याद रखिएगा कि अगर आपको कोई दूसरा सिंबल अप्लाई करना है तो उसके लिए आप अपना सेट चेंज कर लें। सेट चेंज करने का मतलब ये है कि अभी जब भी आप सिंबल को स्प्रे करते हो वो एक सेट में या एक ग्रुप में आते हैं, और अगर आप दूसरा सिंबल उसके साथ स्प्रे कर दोगे तो वो उसी साइड में दूसरा सिंबल भी आ जाएगा, जो कि हमारे जो आगे टूल्स हमें यूज़ करने हैं उनके लिए ठीक नहीं रहता। तो अगर आपको, आपको दूसरा जो सिंबल आप अप्लाई करोगे उसमें कोई चेंजिंग करनी है या ये वाले सिंबल में कोई चेंजिंग करनी है, तो आप जो दूसरा सिंबल अप्लाई करोगे वो इस साइड के साथ नहीं होना चाहिए। तो किस तरह से यूज़ करेंगे, आप पहले इसको डी सेलेक्ट कर दें। डी सेलेक्ट करने के लिए आप सिलेक्शन टूल को सिलेक्ट करें और सिलेक्शन टूल सिलेक्ट करने के बाद आप कहीं भी खाली जगह पे बाहर क्लिक कर दो। मैंने क्लिक कर दिया और अब मैं यहाँ से Symbol Sprayer को सिलेक्ट करता हूँ और प्लस मैं यहाँ से कोई दूसरा सिंबल लाइक ये वाली फिश मैंने सिलेक्ट कर ली और अब मैं स्प्रे करूँगा तो ये उस ग्रुप के साथ या उस सेट के साथ स्प्रे नहीं होगी। सो, ये ग्रुप अलग है, ये ग्रुप अलग है। ऐसे आपको सिंबल को स्प्रे करना है। सेकंड आपके पास जो टूल है वो है symbol shifter tool. Symbol shifter tool के लिए इसके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, सबके नाम आपको याद रखवाएंगे कि वो करते क्या हैं। Symbol Shifter Tool क्या करता है कि वो शिफ्ट कर देगा आपके सिंबल्स को। तो मैंने एक सेट सिलेक्ट किया हुआ है, मैं यहाँ से ये सिंबल्स बंद कर देता हूँ फिलहाल, क्योंकि अब हमें दूसरा अप्लाई नहीं करना शायद।
तो मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से इस डायामीटर के बीच में जितने भी सिंबल्स आ रहे होंगे उन सबको कुछ इस तरह से शिफ्ट कर सकते हैं आप। आपको लगता है कि एक के ऊपर एक ओवरलैप होते हुए स्प्रे हो गए तो आप इस तरह से शिफ्ट कर सकते हैं। डायामीटर का साइज चेंज करना बहुत आसान है। आप इस टूल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे डायामीटर का साइज आ जाएगा। देन आप सिंपल कम करना चाहें तो 100 करके मैंने ओके कर दिया और अब इस डायामीटर के अंदर सिर्फ ये दो सिंबल्स आ रहे हैं, सिर्फ यही शिफ्ट होंगे इस तरह से, move move and move. Next हमारे पास जो टूल है वो है symbol scruncher tool. Symbol scruncher दो काम करेगा, या तो आपके जो सिंबल्स हैं उनको आपस में अट्रैक्ट करवाएगा। ये मैंने थोड़ा डायमीटर कम किया हुआ, मैं डबल क्लिक करके डायमीटर बढ़ा देता हूँ, 200 किया। अब इस डायमीटर के अंदर जितने भी सिंबल्स होंगे वो आपस में अट्रैक्ट होंगे, करीब करीब आएंगे इस तरह से। मामूली सा फर्क आ रहा है, बट मैं रिपेल करूंगा तो आपको नजर आएगा। तो रिपेल करने के लिए आप ऑल्ट प्रेस करोगे। कोई भी अगर अपोजिंग फंक्शन आपको यूज करना होता है illustrator में तो आप ऑल्ट प्रेस करते हो। अगर मैं ऐसे ही नॉर्मली कर रहा हूं तो ये करीब करीब आ रहे हैं, लेकिन अगर आपको दूर दूर भेजना है तो आप क्या करोगे, आप ऑल्ट प्रेस करोगे और क्लिक करके मूव करोगे तो ये रिपेल हो जाएंगे कुछ इस तरह से। सो, इनको दूर दूर भेजना है, आप दूर दूर भी कर सकते हो। फोर्थ ऑप्शन आपके पास यहाँ पर मौजूद है symbol sizer tool. Symbol sizer, उसके नाम से आपको पता चल रहा है ये साइज इंक्रीज या डिक्रीज करता होगा। तो मैं डबल क्लिक करके यहाँ से सिंबल का जो डायमीटर है वो मैं छोटा कर लेता हूँ और अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इसका साइज इंक्रीज होगा। आपको जो जो इस डायमीटर में सिंबल्स आते जाएंगे उनके साइजेस आप ऐसे इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हो। तो अभी तो मैं इंक्रीज कर रहा हूँ, डिक्रीज करने के लिए अगेन आपको ऑल्ट प्रेस करना है और सिंपल आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आप Symbol Sizer Tool से सिंबल्स के साइजेस कम भी कर सकते हैं, like this, like this, like this. Next आपके पास जो टूल है वो है symbol spinner tool. Spinner rotate करेगा, आपने कोई किसी भी सिंबल पर जाना है और घुमा दें अपने सिंबल्स को आप इस तरह से रैंडम कोई बैकग्राउंड बनाने के लिए या कोई इलस्ट्रेशन बनाने के लिए किसी भी तरह से आप इनको यूज़ कर सकते हैं। बहुत मज़े का टूल है। तो इस तरह से मैंने डिफरेंट रोटेशन में डिफरेंट सिंबल्स यहाँ पर छोड़ दिए। जहां आप रोटेट करेंगे, यहाँ रोटेट करने पे एक रेड कलर का एरो नजर आएगा, यहाँ पे आपको एक एरो नजर आएगा, उस एरो की डायरेक्शन में आपके सिंबल्स रोटेट हो जाएंगे, स्पिन हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो टूल है वो है symbol stainer tool. Symbol stainer tool क्या काम करता है? Symbol Stainer Tool से आप कलर चेंज कर सकते हैं। अभी सब जितने भी सिंबल्स हैं उन सब का कलर सेम है। लाइक मैं यहाँ फिश पे अप्लाई करता हूँ तो इस फिश के जित, जित जो इसका ग्रुप है उसको पहले सिलेक्ट करना है, कंट्रोल प्रेस करके क्लिक किया मैंने, ये ग्रुप सेलेक्ट हो गया। अब स्टेनर टूल क्या करता है, मैं क्लिक करूंगा तो ये लाइट कर रहा है या वाइट या ख़त्म कर देता है। तो मैं वापस लेकर आता हूँ। कलर करने के लिए आपको सबसे पहले कलर चूज़ करना है। तो आप इस ग्रुप को सिलेक्ट करोगे। अब इसमें क्योंकि मल्टीपल कलर्स है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। आप डबल क्लिक करो और यहाँ से जाके कलर चूज़ कर लो। कलर चूज़ करने पे यहाँ पे कलर आ गया। अब देन आप जिस सिंबल पे भी क्लिक करोगे वो उस कलर में आ जाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि यहाँ पर कलर नहीं आ रहा होता, ब्लैक एंड वाइट आ रहा होता है, तो उसके लिए देन आप यहाँ पे विंडो में जाओगे, कलर्स पैनल में जाओगे और अगर यहाँ पर कुछ इस तरह से ग्रे स्केल हुआ हुआ आपको नज़र आ रहा है तो आप इसको सी एम वाई के या आर जी बी में कन्वर्ट कर सकते हैं और आप यहाँ से भी कलर्स पिक कर सकते हैं। लाइक मैंने ये लाइट ग्रीन किया, ब्रश का डायमीटर बहुत ज़्यादा बड़ा है तो मैं डबल क्लिक करके इसका डायमीटर कम कर लेता हूँ, हंड्रेड कर लिया, ओके कर दिया और अब मैं क्लिक करता हूँ तो ग्रीन हो गया, लेकिन परफेक्ट ग्रीन नहीं हुआ जो कलर मैंने पिक किया है। आप मजीद एक और बार क्लिक करोगे, फिर से क्लिक करोगे, फिर से क्लिक करोगे, तो जो कलर आपने लिया है वो उस कलर में आपका सिंबल आ जाता है। देन फिर क्लिक, इतना भी कलर ठीक है, जितना आपको मतलब ठीक लगे आप उतना अप्लाई करो और इस तरह से आप मल्टीपल कलर्स में भी अपने सिंबल्स को चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट आपके पास जो टूल है वो है Symbol Screener Tool. या आपको कोई सिंबल स्क्रीन आउट करना है, यानी स्क्रीन से हटाना है या स्क्रीन पे लेकर आना है, फेड इन या फेड आउट करना है, तो उसके लिए आप Symbol Screener Tool को यूज़ कर सकते हैं। लाइक आपको इस सिंबल की ओपेसिटी कम करनी है तो आप ऐसे कम कर लो, लाइक ये लेडी बग्स हैं तो इसको सिलेक्ट किया और यहाँ से इसकी ओपेसिटी मैंने डाउन कर दी, यहाँ से इस वाले की ओपेसिटी डाउन कर दी, इसकी ओपेसिटी मैं चाहता हूँ ये वापस आ जाए, ऑल्ट प्रेस किया और वापस। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट ओपेसिटीज़ के साथ आप अपने सिंबल्स को रख सकते हो। देन एक लास्ट ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे मौजूद है which is symbol styler tool. जब मैं इसे क्लिक करूँगा इस फिश पे, इस ग्रुप को सिलेक्ट किया पहले मैंने और इस फिश पे मैं क्लिक करूँगा तो एक एरर दे देगा आपको Illustrator, और इस एरर में लिखा हुआ है कि please select a style from graphic styles panel first. तो सबसे पहले आपको जाना है, सॉरी ओके किया, और सबसे पहले आपको जाना है विंडो, और विंडो में जाके यहाँ पे ऑप्शन है ग्राफिक स्टाइल्स, इसी पैनल का नाम वहाँ लिखा होता, मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे ग्राफिक स्टाइल्स आ जाएंगे और ग्राफिक स्टाइल्स की बहुत सारी लाइब्रेरीज होती हैं, जैसे अभी आपने सिंबल्स की सिलेक्ट की हैं। तो मैं यहाँ पे अगर आर्टिस्टिक इफेक्ट देता हूँ, वैसे सारे इफेक्ट इन जो आपके ऑब्जेक्ट्स होते हैं सिंबल के उसके लिए नहीं होते, मतलब अप्लाई हो जाते हैं, सॉफ्टवेयर मना नहीं करेगा, लेकिन अच्छे नहीं लग रहे होते। तो अगर मैं इसमें से कोई क्लिक करता हूँ और क्लिक करता हूँ, देखिए अभी भी अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि ग्राफिक स्टाइल में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कि ये पता नहीं Illustrator ने अभी तक इसको ठीक नहीं किया है। ग्राफिक स्टाइल में जहाँ सिंबल में हम क्लिक कर रहे थे तो वो सिंबल पैनल में आ जाते थे, लेकिन ग्राफिक स्टाइल्स आपके पैनल में ऐड नहीं होते जब तक आप उसको सिलेक्ट करके ऐसे ड्रैग नहीं करोगे। तो अब ये यहाँ आ जाएगा, देन आप सिलेक्ट करके और क्लिक करेंगे तो ये उसकी लाइंस पे एक इफेक्ट अप्लाई कर रहा है ऐसे। यहाँ पर मैं एक और, ये ड्रॉप शेडो का इफेक्ट है या आउटर ग्लो, ये ड्रॉप शेडो, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट किया मैंने और जूम किया आपको दिखाने के लिए। ये सब चीज़ें मैं बंद कर देता हूँ।
और इस वाली फिश के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। अभी देखें इसका बैकग्राउंड पर कोई शेडो नहीं है, मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो एक शेडो आ जाएगा। तो इस तरह के शेडोज़ आप अगर ऐड करना चाहते हो अपने सिंबल्स में तो ऐसे क्लिक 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 करते हुए आप शेडोज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो ये कुछ हमारे पास सिंबल्स के जो टूल्स थे सिंबल्स को यूज़ करने के लिए हम इन टूल्स को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन सबके दिमाग में आता है कि ये तो वो लाइब्रेरीज थी जो Illustrator में अवेलेबल थी, वो हमने इस्तेमाल कर ली, वो हमने यूज़ कर ली, बट अगर हम अपनी मर्ज़ी का कोई सिंबल बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बनाएंगे? तो सिंबल बनाने के लिए सबसे पहले के पास वो ऑब्जेक्ट होना चाहिए। सो मैं यहाँ पर कोई एक सर्कल बना लेता हूँ। इस सर्कल में मैं वार्प टूल को सिलेक्ट करके कुछ शेप्स हम या पुकर या ब्लॉट टूल को हम यूज़ करते हुए कुछ शेप्स ऐड कर लेते हैं। यहाँ से मैंने ब्लॉट टूल से कुछ इस तरह की एक शेप बना दी। इसको मज़ीद हम वॉर्प टूल से सिलेक्ट करते हैं और इसको मज़ीद हम यहाँ से, अब मैं चाहता हूँ इसका एक सिंबल बन जाए। सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, ग्रुप कर लिया और इसका साइज डिक्रीज कर दिया। सिंबल बनाने का बहुत आसान तरीका है, आपको विंडो में symbols panel में जाना है और सिंपली न्यू का बटन है, आप इस पर क्लिक करोगे, न्यू सिंबल पे नाम पूछेगा, आप इसका नाम रख दो वन वन वन, कुछ भी नाम रख सकते हैं, और ओके कर दिया तो एक सिंबल बन गया। अब मैं यहाँ से इसको डिलीट करना चाहूँ तो डिलीट कर सकता हूँ और यहाँ पर ये नाम के साथ सिंबल दे रहा है। एंड then आप इसको भी स्प्रे करवा सकते हो Symbol Sprayer Tool से। अगर आप किसी पिक्चर का सिंबल बनाना चाहते हैं तो पिक्चर का भी सिंबल बना सकते हैं। मेरे पास ये एक पिक्चर है Illustrator का लोगो। सो मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और छोटे से साइज़ का मुझे एक सिंबल, सिंबल बनाना है। सिलेक्ट किया, ड्रैग करके ड्रॉप कर सकते हैं, ये भी एक मेथड है सिंबल बनाने का। और मैं अभी ओके करता हूँ क्योंकि मैं गलती कर रहा हूँ वो दिखाने के लिए मैं ओके करता हूँ। तो ये कह रहा है कि आपका जो सिंबल है वो लिंक्ड इमेज नहीं होना चाहिए। तो आपको सबसे पहले इस इमेज को सिलेक्ट करना है, प्रॉपर्टीज पैनल में जाना है और यहाँ से जाके एम्बेड का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। तो ये पिक्चर एम्बेड हो जाएगी एंड then आप इसको ड्रैग करके ड्रॉप करोगे तो ये सिंबल बन जाएगी। इसका नाम मैंने रख दिया A I and then hit okay. Symbol बन गया, डिलीट किया एंड then आप Symbol Sprayer Tool से इसको भी स्प्रे कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आपको अपना सिंबल ऐसा लगता है कि उसमें कुछ चेंजिंग करनी चाहिए, हमें कोई कलर्स वलर्स चेंज करने चाहिए, तो वो आप कैसे करते हो वो भी हम देखते हैं। सो, यहाँ पर मेरे पास सिंबल्स हैं, कुछ मैंने स्प्रे किए हुए हैं। अगर आपके पास कोई ऐसा सिंबल है जो आपने स्प्रे नहीं किया हुआ तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे लाइक ये बटरफ्लाई मैंने कहीं पर भी स्प्रे नहीं की हुई, आप उस सिंबल पे डबल क्लिक करोगे, डबल क्लिक किया, वो सिंबल आपको एडिटिंग मोड पे ले आएगा। एंड then आप जैसे भी Illustrator में एडिटिंग करते हो डबल क्लिक करोगे, डबल क्लिक करोगे और then फिर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और मैंने कहा कि इसका जो कलर है वो मुझे ये वाला चाहिए।
सो बैक किया, दोबारा से डबल क्लिक किया, double click, double click, double click, double click, और इसको सिलेक्ट करके मैंने आई ड्रॉपर से कहा ये वाला कलर मुझे चाहिए। एंड then आप बाहर जाओगे, यहाँ पर आपके पास ये बटरफ्लाई का ऑप्शन और यहाँ बैक, तो यहाँ से आप बैक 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 करके भी पीछे जा सकते हो। तो आपकी वो बटरफ्लाई एडिट हो गई, बट क्योंकि वो स्प्रे नहीं हुई हुई थी तो कोई फ़र्क आपको यहाँ नज़र नहीं आ रहा। इन केस कि वो सिंबल अगर स्प्रे हुआ हुआ है तो आप क्या करोगे, आपके पास ये सिंबल है, अगर आप चाहते हो कि डायरेक्टली चेंज हो तो आप इसी सिंबल को एडिट कर लो। अगर आप चाहते हो कि वो जो जैसा अप्लाई हुआ हुआ है अभी सिंबल वो अपनी जगह वैसे ही रहे, जब मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ देखें इसके ऊपर एक हाईलाइट होती हुई लाइन आ जाएगी। मैं जब इस, अगर आप चाहते हो कि जो नया सिंबल आप बना रहे हो, मतलब मुझे लेडी बग्स ही चाहिए बट वो मैं चाहता हूँ ग्रीन कलर के होने चाहिए, तो मैं चाहता हूँ जो मैंने स्प्रे कर दिए वो ख़राब नहीं हो। तो अगर आप इसी को एडिट करोगे तो क्या होगा, डबल क्लिक करने पे मैं अगर इसको कहता हूँ कि ये रेड की बजाय ग्रीन हो जाए, तो आसान सा तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपको सिलेक्ट करना है सिंबल को और यहाँ पर एडिट में जाके एक ऑप्शन होता है edit colours, re colour art work पे जाएंगे तो इस इलस्ट्रेशन में जितने भी कलर्स हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। एंड then फिर आप यहाँ से एडवांस ऑप्शन में जाएंगे और एडवांस ऑप्शन में जाके ये चार कलर्स इसमें यूज हुए हैं, मैं चाहता हूँ रेड की जगह ग्रीन आना चाहिए तो रेड को सिलेक्ट किया और यहाँ पे ह्यू सेट कर लिया अपना ग्रीन पे। ये वाला जो रेड है वो ये कलर है, इसको भी मैं ग्रीन पे कहीं सेट कर लेता हूँ एंड मैं ओके करूँगा और यहाँ से बाहर जाऊँगा खाली जगह पे डबल क्लिक करके, तो आपके जितने भी सिंबल्स अप्लाई हुए थे रेड वाले वो सब चेंज हो जाएंगे। सो, अगर आप चाहते हो कि ये जो सिंबल ग्रीन अभी अप्लाई हो गया है, अब मैं एक नया कलर पर्पल कलर का लेडी बग्स बनाना चाहता हूँ, तो ये वाले ख़राब नहीं होने चाहिए, वो एक नया सिंबल जो मैं स्प्रे करूँगा उस पर अप्लाई होना चाहिए। तो आप इस लेडी बग की एक डुप्लीकेट लोगे। डुप्लीकेट कैसे सिलेक्ट करेंगे, आप इस लेडी बग को सिलेक्ट करोगे और इसको न्यू के बटन पे जाके छोड़ दोगे, रिलीज कर देंगे। तो अब जब आप इसको सिलेक्ट कर रहे हो तो देखें ये वाला जो सिंबल है वो सिलेक्ट हो रहा है, इसका मतलब ये यहाँ, यहाँ पर अप्लाई नहीं हुआ। तो आप बाहर खाली जगह पे डबल खाली जगह पे नॉर्मल क्लिक करोगे और then फिर आप यहाँ पर इस लेडी बग को डबल क्लिक करके एडिट पे लेके जाओगे एंड then फिर आप इसको सिलेक्ट करके edit, edit colours, recolour art work और यहाँ से हमने कहा था पर्पल कलर, तो पर्पल कलर के लिए मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। पर्पल कलर कुछ यहाँ मिलेगा और एक डार्क पर्पल कलर कुछ यहाँ मिलेगा और ये ग्रीन को भी हम रेड कर लेते हैं या येलो कर लेते हैं। एंड ओके किया, बाहर डबल क्लिक किया तो आपके देखें ग्रीन वाले सिंबल्स जो आपने वो अप्लाई किए थे वो वैसे ही हैं, पर्पल वाला एक नया सिंबल आ गया। और अब आप इसको स्प्रे करना चाहते हो तो आप यहाँ symbol sprayer tool select करेंगे एंड then आप यहाँ पर पेंट करोगे तो वो पर्पल कलर वाले सिंबल्स को स्प्रे कर देगा।
सो ये थी आज की क्लास, होप आपको पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। अगर समझ में आई तो वीडियो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।